हाय फ्रेंड्स, मैं हूं विक्रम और ये मेरा C S S three transition effect का सेवेंथ और प्रोबेबली लास्ट ट्यूटोरियल है। तो चलिए इस ट्यूटोरियल में हम फोर्थ सर्कल को स्टाइल देंगे। तो हम फुली डेवलप्ड वेबसाइट में देखते हैं कि ये हमारा जो डिव है उस पर इफेक्ट दिया हुआ है। तो जैसे हम इस पर होवर करते हैं तो ये स्केल होकर के ज़ीरो से वन हो जा रहा है। तो चलिए टेक्स्ट एडिटर ओपन करते हैं और उसमें हम जाके टाइप करते हैं डिव डॉट इफेक्ट फोर और उसके अंदर जो हमारा डिव है, तो सबसे पहले डिव को स्टाइल देने से पहले हम इमेज को पोजीशनिंग देंगे। तो हम लिखते हैं image position absolute top zero left zero और यहाँ पे मैंने सेमीकलन छोड़ दिया। तो गाइस ये एब्सोल्यूट पोजीशनिंग देना ज़रूरी होता है, इसका कारण मैंने पहले ही बता चुका हूँ। तो चलिए अब हम लिखते हैं डिव डॉट इफेक्ट फोर और उसके अंदर जो हमारा डिव है, सबसे पहले हम देंगे ओपेसिटी। मैं इसका वैल्यू देता हूँ ज़ीरो पॉइंट एट। इसके बाद लिखेंगे हम ट्रांसफॉर्म, इसका वैल्यू हम दे देते हैं स्केल। और गाइज मैं बताता हूँ कि मैंने ऐसा क्यों लिखा है। और इसका वैल्यू हम देंगे ज़ीरो। ट्रांजिशन ड्यूरेशन, इसका वैल्यू हम देते हैं five hundred M S. Colour white. तो गाइस यहाँ पे मैंने लिखा है ट्रांसफॉर्म। तो ट्रांसफॉर्म का क्या मतलब होता है? तो ट्रांसफॉर्म बेसिकली एक इफेक्ट है जो किसी भी एलिमेंट को शेप, साइज और पोजीशन चेंज करने देता है। ट्रांसफॉर्म का वैल्यू हम लिखते हैं ट्रांसलेट, रोटेट, स्केल या स्क्यू। और यहाँ पे मैंने लिखा है स्केल। स्केल क्या होता है? तो स्केल मेथड एलिमेंट के साइज़ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करने देता है। तो आप, आप समझ गए होंगे कि मैंने यहाँ पे स्केल क्यों लिखा है। तो चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं डिव डॉट इफेक्ट फोर और इसको जब भी हम होवर करेंगे तो हमारा जो इसके अंदर जो डिव है ट्रांसफॉर्म स्केल, और यहाँ पे वैल्यू दे देता हूँ वन। तो गाइस मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ कि जब भी 500 मिली सेकेंड में स्केल होकर ज़ीरो से ये वन हो जाए। तो चलिए हम रिफ्रेश करते हैं और ये देखिए हमारा वैल्यू ज़ीरो, पहले ज़ीरो था और जैसे ही हम इस पर होवर करते हैं तो स्केल होकर ज़ीरो से वन होता है। तो आप इसका वैल्यू वन टू भी कर सकते हैं, लेकिन टू करने पे ये और भी बड़ा दिखेगा हमें। तो चलिए इसका वैल्यू हम चेंज करके देखते हैं। रिफ्रेश, और ये देखिए ये हमें ऑफ काफ़ी बड़ा होकर दिख रहा है। तो स्केल का वैल्यू आप इस तरह से चेंज भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे फिर से पहले की तरह वन कर देता हूँ। नेक्स्ट हम फिफ्थ सर्कल को स्टाइल देंगे। तो चलिए इसके लिए हम लिखेंगे सबसे पहले। और गाइज यहाँ पे आप देख रहे होंगे फुली डेवलप वेबसाइट में कि यहाँ पे फोर्थ और फिफ्थ ऑलमोस्ट सेम है। तो चलिए इस कोड को हम कॉपी कर लेते हैं, पेस्ट, और यहाँ पे मैं वैल्यू चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव, क्योंकि ये इफेक्ट फाइव है। और यहाँ पे वैल्यू मैं चेंज करके मैंने फाइव कर दिया है। और गाइज़ यहाँ पे देखिए कि हमारा फुली डेवलप वेबसाइट में ये हमारा इमेज जो है वो स्टाइल लिए हुए हैं। तो चलिए इसके लिए हम यहाँ पे लिखेंगे डिव के जगह मैं इमेज कर देता हूँ। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि ये हमारा पहले से स्केल वन है और जैसे ही हम इस पर होवर करते हैं ये ज़ीरो हो जा रहा है। तो इसके जस्ट अपोजिट है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन और जब जैसे ही ये 500 मिली सेकेंड में माउस होवर करने पे ये वैल्यू ज़ीरो हो जाए तो यहाँ पे हम ज़ीरो कर देते हैं। और चलिए इसे हम रिफ़्रेश करते हैं और ये देखिए हमारा वन से ज़ीरो हो जा रहा है। और गाइस यहाँ पे आपने ध्यान दिया होगा कि ये ब्यूटीफुल जो लिखा हुआ है ये हमें दूर से हमें दिख रहा है। तो चलिए इसे हम हटाने के लिए ओपेसिटी को हटा देते हैं। यहाँ पे मैंने ओपेसिटी दिया है। और इनफैक्ट यहाँ पे आप देखिए div dot effect five image और div dot effect five image दोनों सेम ही है। तो इसके लिए मैं यहाँ से इसे इन दोनों को हटा देता हूँ और इसे फिर से रिफ्रेश करता हूँ। और ये देखिए ये हमारा ब्यूटीफुल जो है अब नहीं दिख रहा है। तो चलिए हम लास्ट सर्कल को भी सी एस एस स्टाइल दे देते हैं। तो सबसे पहले हम लिखते हैं डिव डॉट इफेक्ट सिक्स और उसके अंदर जो हमारा इमेज है उसको हम देते हैं पोजीशन एब्सोल्यूट टॉप ज़ीरो लेफ़्ट ज़ीरो। और गाइस ये पोजीशनिंग देना बहुत ही ज़रूरी है। ओवरफ्लो हिडन ट्रांजिशन ड्यूरेशन मैं देता हूँ ट्वेल्व हंड्रेड मिली सेकेंड। गाइस ये कोड तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, तो आप समझ गए होंगे मैंने ऐसा क्यों लिखा है। फिर मैं लिखता हूँ डिव डॉट इफेक्ट सिक्स और उसको जब भी हम होवर करेंगे तो उसके अंदर जो हमारा इमेज टैग है उसको हम बॉक्स शैडो दे देते हैं नन। और गाइस मैंने बॉक्स शैडो नन क्यों किया है कि जैसे ही अगर हम होवर करेंगे तो ये सर्कल जो मूव करेगा तो ये जो हमारा नीचे में शैडो दिख रहा है वो भी इसके साथ मूव करेगा, तो इसलिए मैंने इसे हटा दिया है कि जैसे मैं होवर करूँ तो ये शैडो हमें नहीं दिखे। ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म का एक और प्रॉपर्टी हम दे सकते हैं, वो है रोटेट। और इसके अंदर हम लिखते हैं डिग्री 360 डिग्री। और रोटेट क्या होता है? रोटेट मेथड किसी भी एलिमेंट को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है according to the given degree. तो मैंने यहाँ पे 360 डिग्री दिया है तो ये 360 डिग्री में इसे रोटेट कर देगा। तो चलिए रिफ्रेश करते हैं और ये देखिए ये 360 डिग्री रोटेट हो रहा है। आप यहाँ पे माइनस थ्री सिक्सटी भी दे सकते हैं ताकि ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करे। और ये देखिए ये जस्ट अपोजिट मूव कर रहा है। तो चलिए इसे हम फिर से 360 ही कर देते हैं। तो गाइज़ इस ट्यूटोरियल में इतना ही। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम कुछ नए सीरीज़ के साथ फिर से आएंगे। तब तक के लिए good bye and don't forget to subscribe to my channel.